फ्रेंट्स आज किस वीडियो में हम सीखेंगे capital and small ABCD A to Z A डाउन से उपर 1, 2, 3 त्री लाइन्स है, त्री लाइन्स में नीचे से उपर फिर उपर से नीचे और फिर पीच में एक लाइन ड्रॉ करेंगे ये बन गया हमारा capital A अब हम लिखेंगे small A small A लिखते हैं इस छोटे वाले बीच वाले लाइन में अब हम सीखेंगे B straight line 1, 2, 3 इन तीनों लाइन्स पे एक straight line ड्रॉ करेंगे then one curve then another curve अब लिखेंगे small B small B C capital C small C capital D small D capital E लिखने के लिए straight line ड्रॉ करेंगे और फिर उसमे three lines और अब हम ड्रॉ करेंगे small E small E बनाने के लिए सबसे पहले आप C के जैसा बना लेंगे और उसके बाद इसे ऐसे मिला देंगे बन गया आपका small E F बनाने के लिए ड्रॉ करेंगे एक स्ट्रेट लाइन और फिर यहाँ पे two lines small F बनाने के लिए हम उपर से एक कर्व स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे three lines तक और उसके बीच में चोटू सा line डालेंगे small F अब हम बनाएंगे G G4 gun capital G G small G बनाने के लिए पहले C बना लेंगे और फिर यहाँ से line ड्रॉ करेंगे G अब हम बनाएंगे capital H straight line चोटू सा line straight line और अब हम बनाएंगे capital H हो गया अब हम बनाएंगे small H straight line यह one two यह सेकेंड वाले लाइन से H I बनाने के लिए एक line ड्रॉ करेंगे बीच में से एक straight line ड्रॉ करेंगे फिर एक line ड्रॉ करेंगे बन गया I small I बनाने के लिए हम एक छोटा सा line ड्रॉ करेंगे यहां middle में एक line लाइंगे एक और line ड्रॉ करेंगे यह हमारा बन गया capital K small K बनाने के लिए एक straight line ड्रॉ करेंगे लेकिन इस पार नीचे वाले से बनाएंगे यह हमारा बन गया small K L बनाने के लिए capital L के लिए straight line एक लाइन और L small L बनाने के लिए simple एक straight line ड्रॉ करेंगे यह बन गया L small L M बनाने के लिए straight line उपर से एक छोटा line second line तर फिर एक उपर से वहीं तक मिलाएंगे line को फिर वहां उसी point से एक नीचे तक line लाइंगे यह बन गया हमारा capital M अब हम बनाएंगे small M small M बनाने के लिए यह second वाले lines then एक और then एक और यह हमारा बनगया small M n बनाने के लिए हम एक लाइन ड्रॉ करेंगे एक slant line फिर से एक straight line यह हमारा बन गया capital N small N बनाने के लिए M के जैसे ही एक पर और line ड्रॉ करेंगे इसमें दो बार ड्राउ करना होता है O बनाने के लिए O Small O Middle Line में बनेगा O P बनाने के लिए हम एक Straight Line ड्राउ करेंगे और एक Curve बनाएंगे जैसा हम B में बनाये थे P Small P बनाने के लिए एक नीचे से Line ड्राउ करेंगे हमारा बनाएंगे Small P Q बनाने के लिए O बनाएंगे उसके बार उसमें से एक Line ड्राउ करेंगे हमारा बनाएंगे Q Small Q बनाने के लिए पहले C के जैसे एक छोटा सा C के जैसे बनाएंगे वहाँ से एक Line ड्राउ करके Q बनाएंगे Q ऐसा एक capital R बनाने के लिए एक straight line draw करेंगे, एक curve line draw करेंगे और एक slant line draw करेंगे, R, small R बनाने के लिए हम ऐसे draw करेंगे, R, S बनाने के लिए, capital S और small s, capital T, और a small t, U बनाने के लिए एक curve, बड़ा curve line draw करेंगे, capital U, small U बनाने के लिए एक छोटा सा curve line draw करेंगे, middle वाले में, U, V बनाने के लिए एक slant line, एक और दूसरे तरफ से slant line, और small V बनाने के लिए same, और बस यहां से curve, small V, W बनाने के लिए straight line, एक छोटा line, second line से, और एक ऐसा, और एक line, straight line, W, small W बनाने के लिए, फिर से मिडल वाले में बनाएंगे, small W, X बनाने के लिए cross बनाना है, small X बनाने के लिए, छोटा cross बनाएंगे, Y बनाने के लिए, हम capital Y बनाने के लिए, छोटा slant line और एक बड़ा slant line small y बनाएंगे uk जैसा curve करेंगे नीचे लाएंगे और ये y z बनाएंगे ऐसे z small z बनाएंगे small z please subscribe now my channel for more such videos